जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Guru Ghantal में। उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक राजवंश की कहानी लेकर आया हूं जिन्होंने मौर्यंस के बाद मगध को रूल किया, और वो है Shunga Empire, जिन्होंने 185 बीसी से लेकर 75 बीसी तक मगध की राजगद्दी पर रूल किया। सबसे पहले तो हम लोग मैप देख लेते हैं। दोस्तों, जिस तरह मुगलों के वक्त दिल्ली की बड़ी तूती बोलती थी कि दिल्ली पर अगर किसी का अधिकार हो गया तो मान लो पूरे भारत पर उसका अधिकार हो गया, उसी तरह भारत के शुरुआती दौर में जब मौर्यंस रूल करते थे, जब हर्यक राजवंश रूल करता था, तो पावर का जो सेंटर था ना वो मगध था। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, ये जो पूरा का पूरा ऑरेंज भगवा कलर में जो इलाका शैडो है, ये Shunga Empire का राजवंश हुआ करता था। ये उनकी टेरिटोरियल मैप है। और अगर आप लोगों ने हर्यक राजवंश को पढ़ा है, अगर आप लोगों ने उसके बाद शिशुनाग वंश को पढ़ा है, नंद वंश को पढ़ा है, मौर्यन एम्पायर को पढ़ा है, और मौर्यन ने तो पूरे पूरे भारत में रूल किया था, तो ये जो इलाका है ये सेंटर ऑफ अट्रैक्शन था, कह सकते हैं पावर ऑफ अट्रैक्शन था। अब सवाल ये उठता है कि इनका एग्जिस्टेंस कहां से आया, तो मैं आप लोग को बता देना चाहता हूं कि ये जो Shunga Empire है, इसके जो राजा थे ये अपने आप को ब्राह्मण फैमिली से कहते थे और ये भारद्वाज क्लैन को बिलोंग करते थे, मतलब भारद्वाज मुनि को ये अपना पूर्वज मानते थे और ये अपने आप को ब्राह्मण कहते थे। जब मौर्यंस रूल करते थे कहां पर, मगध की राजगद्दी पर, तो जो Shunga Empire के लोग थे, तब तो वह राजा थे नहीं, तो वो उज्जैन के वाइसरॉय थे, उज्जैन के वाइसरॉय थे। जिस तरह हमारे हिंदुस्तान में लॉर्ड कर्जन आए, उसके बाद और भी कई सारे वाइसरॉय आए, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ क्या करते थे, हिंदुस्तान में अंग्रेजों का काम करते थे। ब्रिटेन की पार्लियामेंट उनको भेजा करती थी। उसी तरह जब मगध पर मौर्यंस रूल करते थे तो Shunga Empire जो उस वक्त राजा नहीं थे, वो मौर्यंस के अंडर में काम करते थे। उनको वाइसरॉय बनाया गया था उज्जैन का, जो कि मौर्यंस की एक टेरिटरी थी। और मौर्यन वंश का जो आखिरी राजा था बृहद्रथ, उनका जो आर्मी चीफ था वो ब्राह्मण था और वो उसका नाम था पुष्यमित्र शुंग, जो कि Shunga Empire से बिलोंग करता था। और एक मिलिट्री परेड के दौरान ही उसने अपने राजा को मार दिया, बृहद्रथ को मार दिया, और 185 बीसी में, या कह सकते हो 186 बीसी में अपने आप को मगध की राजगद्दी पर स्थापित किया और यहीं से Shunga Empire स्टैब्लिश होता है। लेकिन दोस्तों, एक बात आप लोग को और बता देना चाहता हूं, उसने मारा नहीं मारा इसका कोई साक्ष्य नहीं मिलता है। कोई कहता है कि उसने ओवरथ्रो कर दिया, कोई कहता है उसने मिलिट्री परेड के दौरान मार दिया, इसका कोई साक्ष्य नहीं मिलता है, क्योंकि जो हमारे देश की एंशिएंट हिस्ट्री है ना, वो आपको लगभग हर जगह पर थोड़ी थोड़ी वेरिएशन के साथ मिलेगी।
तो कोई एविडेंस नहीं है। तो जब शुंग डायनेस्टी राजगद्दी पर बैठती है मगध के, तो इन्होंने शुरुआती दौर में अपना कैपिटल किसे बनाया? पाटलिपुत्र को, जो प्रेजेंट डे का पटना है। लेकिन बाद में इन्होंने अपनी कैपिटल को शिफ्ट कर लिया विदिशा, जो कि इस वक्त मध्य प्रदेश में है। और पुष्यमित्र शुंग के बारे में कहा जाता है कि उसने उस वक्त के दो ग्रीक राजा जो हिंदुस्तान के ऊपर हमला कर रहे थे, मियांडर एंड डेमेट्रियस, इनको हराया, क्योंकि उस वक्त तक जो ग्रीक राजा थे वो लगातार हिंदुस्तान पर हमला करते जा रहे थे। तो पुष्यमित्र शुंग जब राजगद्दी पर बैठा तो उसने इन दो राजाओं के अटैक को विफल कर दिया। और इसके अलावा देखिए, आपको पता है कि अशोका ने कलिंग को हराया, कलिंग को मौर्यंस के एम्पायर का पार्ट बनाया, लेकिन जैसे ही मौर्यंस राजगद्दी से हटते हैं, माना जाता है कि जो कलिंग का किंग है खारवेला, उसने बड़ी कोशिश की थी मगध को जीतने की, बदला लेने की, इतिहास को पलटने की, मगर कहा जाता है कि पुष्यमित्र शुंग ने उसके इन मंसूबों पर पानी फेर दिया था। माना जाता है कि इसने ये ब्राह्मणिज्म को फॉलो करता था because ये ब्राह्मण था। अच्छा, कुछ जगहों पर कहा जाता है कि ये बुद्धिज्म से बहुत नफरत करता था, इसने ना जाने कितने स्तूपों को तुड़वा दिया, मतलब जो भरूच में स्तूप था, सांची में जो स्तूप था, लेकिन इसका कोई साक्ष्य नहीं है। जैसा कि मैंने बताया, कई जगहों पर माना जाता है कि इसने स्तूपों को तुड़वाया नहीं, बल्कि इसने स्तूपों को दोबारा से रिनोवेट करवाया। जो जर्जर हो गए थे इसने दोबारा से उनको रिनोवेट करवाया। जैसा कि मैंने कहा कि अलग-अलग जगह पर अलग-अलग साक्ष्य मिलते हैं, तो इसको भी लेकर अलग-अलग तरह की बातें हैं। माना जाता है कि सांची में, जो आप सांची स्तूप कभी जाएंगे भोपाल में, वहां का जो स्टोन गेटवे है, जब आप एंटर करेंगे जो पत्थर का जो गेट है वो इसने बनवाया था। तो ऐसा नहीं हो सकता ना कि एक इंसान तुड़वा भी रहा है वही इंसान बनवा भी रहा है, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो कई कई जगहों पर इसको डिस्ट्रॉयर कहा गया है, कई कई जगहों पर इसे प्रिजर्वर कहा गया है। इसने कई तरह के यज्ञ किए जो कि हमारे सनातन धर्म में बड़े फेमस माने गए हैं, लाइक अश्वमेध यज्ञ, राजसूय यज्ञ, वाजपेय यज्ञ। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों, इसने संरक्षण दे रखा था किसको? पतंजलि को, जो कि एक संस्कृत व्याकरण के रचयिता थे। और पुराणों के अकॉर्डिंग इसने करीब करीब 36 साल तक राज किया मगध की राजगद्दी पर, और एक सौ इक्यावन बीसी में इसकी मृत्यु हुई। और इसके बाद इसका बेटा Agnimitra राजगद्दी पर बैठता है एक सौ उनचास से एक सौ इकतालीस बीसी, आप कह सकते हैं मात्र आठ साल के लिए, मात्र आठ साल के लिए इसके बेटे ने रूल किया।
लेकिन जब इसका बेटा राजगद्दी पर बैठा, तब तक जो विदर्भ का रीजन है, विदर्भ आपको मिलेगा महाराष्ट्र एमपी का जो बॉर्डर वाला इलाका है, विदर्भ उसे कहा जाता है, तब तक वो हिस्सा Shunga Empire से कटकर अलग हो चुका था। उसने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर लिया था, क्योंकि उसको समझ में आ गया था कि अब जो राजा है वो इतना दमदार नहीं है। Agnimitra के बारे में एक बात कही जाती है कि Agnimitra को कालिदास ने अपने एक बहुत ही बहुचर्चित पोयम में मेंशन किया था, जिसका नाम है मालविका अग्निमित्रम। इसके ऊपर अक्सर सवाल आता है। तो Agnimitra का कार्यकाल बहुत छोटा था। Agnimitra के बाद उसका जो बड़ा बेटा था सुज्येष्ठ, वो राजगद्दी पर बैठा एंड उसके बाद उसका बेटा वसुमित्र राजगद्दी पर बैठा। मगर तब तक माना जाता है कि शुंग वंश की जो ताकत थी वो पूरी तरह खत्म हो चुकी थी। और इस पूरे के पूरे वंश का जो आखिरी राजा था उसका नाम था देवभूति। देवभूति को उसी के मिनिस्टर वसुदेव कण्व ने मारकर तिहत्तर बीसी में मगध में एक नए राजवंश की स्थापना की, जिसका नाम था कण्व डायनेस्टी। तो मौर्यंस के बाद धीरे धीरे कर कर मगध के ऊपर जितनी भी आप कह सकते हैं कि राजवंशों ने रूल किया, उनके पास वो ताकत नहीं थी, उनके पास वो एडमिनिस्ट्रेशन नहीं था जो मौर्यंस के पास था, जो चंद्रगुप्त मौर्य के पास था, अशोका के पास था। इसीलिए लगातार लगातार धीरे धीरे कर कर कुछ कुछ सालों में सत्ता बदलती रही। तो उम्मीद है आप लोगों को आज का ये सफर पसंद आया होगा। अपना प्यार बनाए रखिए। यहां तक आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए। Thank you so much.